हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS Aggarwal chapter 18 area of a trapezium and a polygon exercise 18A question 12 को सॉल्व करेंगे। बच्चों ये Exercise 18A की 6 वीडियो है। अगर आप Question 1 से लेकर 11 तक की वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से देख सकते हैं। बच्चों Question 12 है, the parallel sides of a trapezium are 25 centimetre and 11 centimetre while its non-parallel sides are 15 centimeter and 13 centimeter. Find the area of a trapezium. Question बच्चों ये बिल्कुल 11 क्वेश्चन की तरह है, बट 11 क्वेश्चन में क्या था, हमारे पास जो नॉन पैरेलल साइड थी इक्वल थी। अब यहाँ पर क्या है, नॉन पैरेलल साइड इक्वल नहीं है, तो ये Trapezium मैंने बना दिया है। तो इसको हम पहले, अ, बनाते हैं, ठीक है, ए बी सी डी। पहले क्वेश्चन को समझते हैं, ठीक है बच्चों। जो यहाँ पर 11 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर पैरेलल साइड है A B and D C, छोटी साइड 11 सेंटीमीटर लिख देते हैं यहाँ पर, और यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी है ये 25 सेंटीमीटर है। अब जो यहाँ पर दूसरी नॉन पैरेलल साइड है ये 13 सेंटीमीटर है और ये कितनी है 15 सेंटीमीटर है, ठीक है बच्चों। देखो क्वेश्चन को अब यहाँ पर क्या है, अ, यहाँ पर ये दोनों नॉन पैरेलल साइड इक्वल नहीं है, ठीक है ना। तो अब क्वेश्चन को देखते हो हम कैसे सॉल्व करते हैं। अब बच्चों सबसे पहले हमने क्या करना है, एक लाइन ड्रॉ करनी है बी, यहाँ पर इसको नाम दे दो B L parallel A D, ठीक है। तो पहले गिवन लिख लेते हैं, फिर हम आगे सॉल्व करते हैं। गिवन क्या क्या दिया हुआ है हमें पता है, A B C D is a trapezium, ठीक है, A B parallel D C, तो यहाँ पर A B 11 centimetre, D C 25 centimetre, और जो नॉन पैरेलल साइड है वो कितनी है, ए डी 13 सेंटीमीटर और बी सी 15 सेंटीमीटर, ठीक है। हमने क्या किया, एक हमने, अ, लाइन ड्रॉ की बी एल ए डी के पैरेलल, ठीक है, draw B L parallel A D. अब इससे क्या हो गया बच्चों, ये हमारा क्या पैरेललोग्राम बन गया, ठीक है ना। तो so A B L D is a parallelogram. अब पैरेललोग्राम में क्या होती है, जो अपोजिट साइड्स होते हैं इक्वल होती हैं। जो हमारी ए डी है वही हमारी बी एल होगी, तो बी एल हमारी कितनी होगी, 13 सेंटीमीटर, ठीक है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे, अ, B L equal to A D, A D हमारे क्या है 13 सेंटीमीटर, ठीक है। और यहाँ पर ए बी किसके, डी एल क्या हो गई, ए बी के इक्वल होगी, D L equal to A B, अब कितना है 11 सेंटीमीटर, तो ये कितना हो गया हमारा 11 सेंटीमीटर हो गया, ठीक है बच्चों। और यहाँ पर हम रीज़न भी लिख सकते हैं, because, uh, opposite sides of parallelogram are equal, parallelogram are equal. ठीक है बच्चों, अब हमारे पास ये आ गया। अब बच्चों यहाँ से हम एल सी को भी फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे करेंगे, डी सी में से यहाँ पर डी एल को फाइंड आउट, मतलब ये वाली साइड भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे L C equal to D C, D C minus D L. ठीक है, डी सी हमारे पास कितना है, 25 माइनस डी एल 11, तो कितना आ गया 14 सेंटीमीटर। तो बच्चों यहाँ से एल सी हमारे पास कितना आ गया, 14 सेंटीमीटर। अब बच्चों हमारे पास क्या आ गई, ये तीन साइड्स आ गई एक ट्रायंगल की। तो अब इसको हम कैसे निकाल सकते हैं, अब तीनों जो है इक-, मतलब कि नॉन इक्वल है, ठीक है ना, इक्वल नहीं है। ठीक है, तो हम इसको कैसे निकाल सकते हैं, हीरोन्स के फार्मूला से। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम लिखेंगे in triangle B L C, पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है ना, in triangle B L C, अब हम मान लेते हैं लेट ए इक्वल टू, देखो हीरोन्स का फार्मूला निकालने के, लगाने के लिए हम क्या करेंगे, एस की वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। ठीक है ना, तो जो जितनी साइड्स दी हैं इनकी फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर हम वो क्या होता है इसका formula, A plus B plus C upon two. ठीक है, तो let A equal to 13 centimetre, B equal to 14 centimetre और सी इक्वल टू 15 सेंटीमीटर। अब हम एस की वैल्यू निकालते हैं, A plus B plus C upon two. ठीक है, ए कितना है 13 प्लस 14 प्लस 15 अपॉन 2। अब इनको हम ऐड कर लेते हैं, कितना आ जाएगा, अ, 5 प्लस 4, यहाँ ऐड कर लेते हैं ना, ताकि ये यहाँ पर सॉल्व हो जाए, हीरोन्स का फार्मूला भी यहाँ लग जाए, है ना। 5 प्लस 4 9, आप नीचे कॉपी के नीचे ही उतारना, ठीक है, मुझे आपको समझाना है ताकि आपको पूरा पेज वीडियो में आए, इसलिए मैं यहाँ पर लिख रही हूँ। 5 प्लस 4 9 प्लस 3 12, 2 1 कैरी, 42 अपॉन 2 आ गया, इनको काट के 21 आ गया, तो एस की वैल्यू क्या आ गई 21 सेंटीमीटर। ठीक है, अब हम इसका फार्मूला निकालेंगे, तो area of triangle B L C, तो क्या हो गया, ये रूट से लगाते हैं, फिर S, S minus A, S minus B, S minus C. ठीक है बच्चों, अब एस की वैल्यू कितनी है, 21, 21 माइनस यहाँ पर कितना आ जाएगा 13, 21 माइनस 14, 21 माइनस 15। ठीक है, 21 आया यहाँ पर, 21 में से 13 को माइनस किया 8, 14 को माइनस किया 7 और 21 में से 15 को माइनस किया 6। अब फैक्टर बना देते हैं, ट्वेंटी वन के फैक्टर बने 3 मल्टीप्लाई 7 और 8 के क्या बने टू फोर ज़ा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, सेवन एज इट इज़, और 6 के फैक्टर बने टू इंटू थ्री। अब हम पेयर ढूंढते हैं, ये वाला जो पेयर है 3 का एक 3 बन जाएगा, इस 7 पेयर का एक 7, इनका एक टू बन जाएगा और इस पेयर का एक टू बन जाएगा। अब मल्टीप्लाई करेंगे थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन टू ज़ा फोर्टी टू, फोर्टी टू ज़ा एट्टी फोर स्क्वायर सेंटीमीटर। तो हमारे पास क्या आ गया, एट्टी फोर स्क्वायर सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, तो ये इसका हमारा ट्राइंगल बी एल सी, यहाँ पर ट्राइंगल बी एल सी, ये बी एल सी था ना ट्राइंगल, इसका हमारा जो एरिया आ गया तो 84 सेंटीमीटर आ गया। बट हमें क्या चाहिए, हाइट चाहिए। ठीक है, क्यों हाइट चाहिए, क्योंकि हमने एरिया ऑफ Trapezium निकालना है। ये आपको तो पता भी चल गया होगा, एरिया ऑफ Trapezium का फार्मूला होता है one upon two multiply sum of parallel sides multiply height. ठीक है ना, तो हमें तो हाइट चाहिए। ठीक है, तो बच्चों अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम एक लाइन को ड्रॉ करेंगे। यहाँ से ये लाइन हमने ड्रॉ कर ली, ठीक है ना, ये हमारा पर ट्रायंगल बन गया, ये लाइन ड्रॉ कर दी और इसको हम नाम क्या दें, एम दे देते हैं। ठीक है बच्चों, अब ये देखो, अब इसका फार्मूला क्या होगा, one upon two base into height. ठीक है ना, बेस यहाँ, अब यहाँ पर लिख लेते हैं इन ट्राइंगल बी एल सी, ठीक है ना, इन ट्राइंगल बी एल सी। अब हमारे पास इसका एरिया क्या आ गया, 84 सेंटीमीटर आ गया। ठीक है, तो नहीं, यहाँ पर हम लिखिए area of triangle B C, area of triangle B L C, ठीक है, ट्राइंगल बी एल सी, तो इसका एरिया क्या होगा, one into one upon two base into height. Base हमारे पास क्या है, एल सी, ठीक है, और हाइट हमारे पास क्या है, बी एम। ठीक है बच्चों, अब एरिया हमारे पास तो इस ट्रायंगल का हमें मिल गया 84 सेंटीमीटर स्क्वायर, स्क्वायर सेंटीमीटर, तो 84 square centimetre upon one upon two L C हमारे पास कितना है, फोर्टीन सेंटीमीटर। और बच्चों यहाँ पर ये बी है, बी एम को तो हमने निकालना है, हाइट को तो हमने निकालना है। ठीक है बच्चों, जब इस तरह से दिया है तो उसका फार्मूला होता है, एरिया ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला होता है इंटू बेस इंटू हाइट। ठीक है, अब यहाँ पर बेस क्या है, एल सी, और हाइट क्या है, बी एम। ठीक है, तो ये वाला मैंने फार्मूला यहाँ पर लगा दिया। मैंने यहाँ पर one upon two multiply base ले लिया एल सी और हाइट ले लिया बी एम। ठीक है बच्चों, अब एरिया हमारे पास आ गया 84 स्क्वायर सेंटीमीटर। अब हमने इसको लिख लिया बी एम, हमने हाइट की वैल्यू निकाली है टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अब बच्चों यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया है, 84 square centimetre into seven B M. अब इसकी सेवन सेंटीमीटर, यहाँ पर सेंटीमीटर भी है, ठीक है, यहाँ पर अलग से लिखते हैं सेवन सेंटीमीटर। बी एम की वैल्यू तो हमने निकालनी है, तो बी एम को इधर ले लिया 84 centimetre square upon seven centimetre, ये इससे एक कट गया। ठीक है, अब ये इससे किससे जाएगा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो हमारे पास जो हाइट है बी एम कितने आ गई, ट्वेल्व सेंटीमीटर आ गई। ठीक है बच्चों, अब ये हाइट हमारे पास मिल गई, ठीक है ना, ये वाली हाइट हमारे पास मिल गई ट्वेल्व सेंटीमीटर। अब यहाँ पर हम लगाएंगे एरिया ऑफ Trapezium का फार्मूला जो हमने निकालना है, एरिया ऑफ Trapezium।
वो हम कैसे निकालेंगे? One upon two multiply sum of parallel sides multiply height. ठीक है बच्चों, इसको हम ब्रैकेट में हाइट भी लिख सकते हैं। ठीक है, अब one upon two parallel side हमारे पास क्या थी? 11 सेंटीमीटर एंड 25 सेंटीमीटर। तो 11 प्लस 25 इंटू ट्वेल्व, हाइट कितनी आई है? 12। ठीक है, तो वन अपॉन ये टू सिक्स ट्वेल्व, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव और एट इलेवन कितना आ जाएगा? थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई सिक्स। ठीक है बच्चों, यहाँ पर सेंटीमीटर है सिक्स सेंटीमीटर, और यहाँ पर भी ये भी हमारे पास कितना आया? सेंटीमीटर। ठीक है ना, तो thirty six centimetre multiply six centimetre. ठीक है, तो कितना आ जाएगा? Six six thirty six three carry, six three eighteen, eighteen twenty twenty one twenty two, twenty one आ गया ना, एटीन नाइनटीन ट्वेंटी वन आ गया। और यहाँ पर कितना है? स्क्वायर सेंटीमीटर। तो इसका क्या आंसर आ गया? टू हंड्रेड सिक्सटीन स्क्वायर सेंटीमीटर। तो आंसर में लिखेंगे area of trapezium is two hundred sixteen square centimetre. ठीक है बच्चों, इस तरह से आपने ये क्वेश्चन ट्वेल्व को सॉल्व करना था, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। आई होप ये क्वेश्चन भी आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगर बच्चों वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Next video में हम एक्सरसाइज एटीन बी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे।